रोमियो के नाम पॉलुस प्रेरित की पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो यिशु मसी का दास है और प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और परमेश्वर के उस सू समाचार के लिए अलग किया गया है जिसकी उसने पहले ही से अपने भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा पवित्र शास्त्र में परमेश्वर जिसकी सेवा मैं अपनी आत्मा से उसके पुत्र के सू समाचार के विशाय में करता हूं वही मेरा गवाहा है कि मैं तुम्हें किस प्रकार लगातार स्वरं करता रहता हूं और नित्य अपनी प्रार्थनाओं में विनिती करता हूं कि किसी रीती से अब ही तुम्हारे पास आने को मेरी यात्रा परमेश्वर के इच्छा से सफल हो क्योंकि मैं तुमसे मिलने की लालसा करता हूँ कि मैं तुम्हे कोई आत्मिक वर्दान दू जिससे तुम स्थिर हो जाओ अर्थात ये कि मैं तुम्हारे बीच में होकर तुम्हारे साथ उस विश्वास के द्वारा जो मुझ में और तुम में है शान्ती पाँ हे भाईों, मैं नहीं चाहता कि तुम इससे अंजान रहो, कि मैंने बार बार तुम्हारे पास आना चाहा, कि जैसा मुझे और अन्य जातियों में फल मिला, वैसा ही तुम्में भी मिले, परंतु अग्त तक रुका रहा, मैं युनानियों और अन्य भाशियों का, और तुम्हें भी जो रोम में रहते हो, सू समाचार सुनाने को भर्षक तैयार हूँ, मैं सू समाचार से नहीं लजाता, क्योंकि वो हर एक विश्वास करने वाले के लिए, पहले तो यहुदी, फिर युनानी के लिए, उध्धार के निम्मित परमेश्वर की सामर्थ है, क्योंकि उसमें परमेश्वर की धार्मिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रकट होती है, जैसा लिखा है, विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा, परमेश्वर का क्रोध तो उन लोगों की सब अभगती और अधर्म पर स्वर्क से प्रकट होता है जो सत्य को अधर्म में दबाय रखते हैं इसलिए कि परमेश्वर के विशे का ग्यान उनके मनों में प्रकट है परमेश्वर ने उन पर प्रकट किया है क्योंकि उसके अंदेखे गुण अर्थात उसकी सनातन सामर्थ और परमेश्वरत्व चगत की स्रिष्टी के समय से उसके कामों के द्वारत देखने में आते हैं यहां तक कि वे नुरुत्तर हैं इस कारण कि परमेश्वर को जानने पर भी उन्होंने परमेश्वर के योग के बढ़ाई और धन्यवात ना किया परन्तु वेर्थ विचार करने लगे यहां तक कि उनका निर्बुध्धी मन अंधेरा हो गया वे अपने आपको बुध्धी मान जदा कर मुर्ख बन गए उन्होंने अविनाशी परमेश्वर की महिमा को नाश मान मनुष्य और पक्षियों और चोपायों और रेंगने वाले जन्तुओं की मूरत की समानता में ब छोड़ दिया कि वे आपस में अपने शरीरों का अनाधर करें क्यूंकि उन्होंने परमेश्वर की सच्चाई को बदल कर जूट बना डाला और स्रिष्टी की उपासना और सेवा की ना की उस स्रिजनहार की जो सदा धन्य है आमी इसलिए परमेश्वर ने उन्हें नीच काम मुणाओं के वश में छोड़ दिया यहां तक कि उनकी स्त्रिएं ने भी स्वभाविक वेवहार को उस से जो स्वभाव की विरुथ है बदल डाला वैसे ही पुरुश भी स्त्रिएं के साथ निचानिय परमेश्वर की ठीक पल पाया जब उन्होंने परमेश्वर को पहचानना ना चाहा परमेश्वर ने भी उन्हें उनके निकम्मे मन पर छोड़ दिया कि वे अनुचित काम करें सो वे सब प्रकार के अधर्म और दुष्टता और लोग और बैरभाव से भर गए और डहा और हद्द्या और जगड़े और छल और इर्शा से भरपूर हो गए और जुगल खोर बदनाम करने वाले परमेश्वर के देखने में घ्रने औरों का अनादर करने वाले अभिमानी डीन मार बुरी बुरी बातों के बनाने वाले माता पिता की आक्या ना मानने वाले निर्बुध्धी, विश्वास खाती, मया रहे और निर्दै हो गए वे तो परमेश्वर की ये विथी जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वाले मृत्यू के दंड के योग्य हैं तो भी ना केवल आप ही ऐसे काम करते हैं वरन करने वालों से प्रसन्न भी होते हैं अध्याय दो सोहे दोश लगाने वाले तू कोई क्यों नहों तू निरुत्तर है क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोश लगाता है उसी बात में अपने आप को भी दोशी खहराता है इसलिए कि तू जो दोश लगाता है आप ही वही काम करता है हम जानते हैं कि ऐसे ऐसे काम करने वालों पर परमेश्वर की ओर से ठीक ठीक दंड की आग्या होती है हे मनुश्य तू जो ऐसे ऐसे काम करने वालों पर दोश लगाता है और आप वही काम करता है क्या ये समझता है कि तू परमेश्वर की दंड की आग्या से बच जाएगा क्या तू उसकी क्रिपा और सहन शीलता और धीरज रूपी धन को तुछ जानता है क्या ये नहीं समझता कि परमेश्वर की क्रिपा तुझे मन फिराव को सिखाती है पर तू अपनी कठोड़ता और हठीले मन के अनुसार उसके क्रोध के दिन के लिए जिसमें परमेश्वर का सच्चा नयाय प्रगठ होगा अपने निमित क्रोध कमा रहा है वो हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला देगा जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमर्ता की खोच में है उन्हें वो अनंत जीवन देगा पर जो विवादी हैं और सत्ते को नहीं मानते वना नधर्म को मानते हैं उन पर क्रोध और कोप पड़ेगा हर एक मनुष्य के प्राण पर जो बुरा करता है कलेश और संका ठायका पहले यहूदी पर फिर युनानी पर पर महिमा और आदर और कल्यान हर एक को मिलेका जो भला करता है पहले यहूदी को फिर युनानी को क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता इसलिए कि जिन्होंने बिना व्यवस्था पाए पाप किया वे बिना व्यवस्था के नाश भी होंगे और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया उनका दंड व्यवस्था के अनुसार होगा क्योंकि परमेश्वर के यहां व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं, पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठहराए जाएंगे। फिर जब अन्य जाती लोग जिनके पास व्यवस्था नहीं, स्वभाव ही से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं, तो व्यवस्था उनके पास ना होने पर भी, वे अपने लिए आप ही व्यवस्था हैं। वे व्यवस्था की बातें अपने अपने हिर्दाओं में लिखी हुई दिखाते हैं, और उनके विवेक की कवाही देते हैं, और अपने पर भरोसा रखता है, कि मैं अंधों का अगुआ, और अंधकार में पड़े हुएं को जियोती, और बुद्धिहीनों का सिखाने वाला, और बालकों का उप्देशक हुँ, और ग्यान और सत्य का नमुना, जो व्यवस्था में है, मुझे मिला है, सो क्या तू, जो औरों को सिखाता है, अपने आपको नहीं सिखाता है, क्या तू, जो चोरी ना करने का उप्देश देता है, आप ही चोरी करता है, तू जो कहता है व्यविचार ना करना, क्या आप ही व्यविचार करता है? तू जो मूरतों से घ्रणा करता है, क्या आप ही मंदिरों को लूपता है? तू जो व्यवस्था के विशे में खबंड करता है, क्या व्यवस्था ना मान कर परमेश्वर का अनाधर करता है? क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है। जैसा लिखा भी है। यदि तू व्यवस्था पर चले, तो खतने से लाब तो है, परन्तु यदि तू व्यवस्था को ना माने, तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठहरा। सो यदि खतना रहित मनुष्य व्यवस्था की विधियों को माना करे तो क्या उसकी बिना खतना की दशा खतने के बराबर ना की नी जाएगी और जो मनुष्य जाती के कारण बिन खत्ना रहा, यदि वो व्यवस्था को पूरा करे, तो क्या तुझे जो लेक पाने और खत्ना किये जाने पर भी व्यवस्था को माना नहीं करता है, दोशी ना ठेराएगा, क्योंकि वो यहुदी नहीं, जो प्रगट में यहुदी है, और मन में है, और खत्ना वही है, जो हिर्दय का और आत्मा में है, ना कि लेक का, ऐसे की प्रशंजा मनुष्यों की ओर से नहीं, परन्तु परमेश्वर की ओर से होती है, अध्याय तीन, सो यहुदी की क्या बढ़ाई, अथ्वा खतने का क्या लाब, हर प्रकार से बहुत कुछ, पहले तो ये, कि परमेश्वर के वचन उनको सौपे गए, यदि कितने विश्वास खाती निकले भी, तो क्या हुआ, क्या उनके विश्वास खाती होने से, परमेश परमेश्वर सच्चा, और हर एक मनुष्य जूठा ठहरे, जैसा लिखा है, कि जिससे तू अपनी बातों में धर्मी ठहरे, और न्याय करते समय, तू जय पाए, सो यदि हमारा अधर्म परमेश्वर की धार्मिक्ता ठहरा देता है, तो हम क्या कहें, क्या ये, कि परमेश्वर जो क्रोध करता है अन्याई है, ये तो मैं मनुष्य की रुईती पर कहता हूँ, कदा भी नहीं, नहीं तो परमेश्वर क्यों कर जगत का न्याय करेगा, यदि मेरे जूट के कारण परमेश्वर की सच्चाई उसकी महिमा के लिए अधिक करके प्रकट हुई तो फिर क्यों पापी की नाई में दंड के योग ठहराया जाता हूँ और हम क्यों बुराई ना करें कि भलाई निकले जब हम पर यही दोश लगाया भी जाता है और कितने कहते हैं इनका यही कहना है हैसों का दोशी ठहराना ठीक है तो फिर क्या हुआ कि हम उनसे अच्छे हैं कभी नहीं क्योंकि हम यहूदियों और यूनानियों दोनु पर यह दोश लगा चुके हैं तिवे सब के सब बात के वश में हैं जैसा लिखा है कि कोई धर्मी नहीं एक भी नहीं कोई समझदार नहीं कोई परमेश्वर का खोजने वाला नहीं सब भटक गए हैं सब के सब निकम्मे बन गए हैं कोई भलाई करने वाला नहीं एक भी नहीं उनका गला खुली हुई कब्र है उन्होंने अपनी जीभों से छल किया है उनके होटों में सापों का विश है उनका मूँ श्राप और कड़वाहट से भरा है उनके पाम लहू बहाने को फुर्तीले हैं उनके मार्गों में नाश और कलेश है उन्होंने कुशल का मार्ग नहीं जाना उनकी आखों के सामने परमेश्वर का भय नहीं हम जानते हैं कि व्यवस्था जो कुछ कहती है उन्हीं से कहती है जो व्यवस्था के आधीन है जिससे हर एक मूँ बंद किया चाए और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योग के ठहरे क्योंकि व्यवस्था के कामों से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठहरेगा कारण कि व्यवस्था के द्वारा बाप की पहचान होती है पर अब बिना व्यवस्था परमेश्वर की वो धार्मिक्ता प्रगठ हुई है जिसकी गवाही, व्यवस्थात और भविश्य द्वक्ता देते हैं अर्थात परमेश्वर की वो धार्मिक्ता जो मसीही पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए है क्योंकि कुछ भेद नहीं सब ने पात किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है परन्तु उसके अनुक्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी यिशु में है सेंत मेंत धर्मी ठहराई जाते हैं उसे परमेश्वर ने उसके लोहु के कारण एक ऐसा प्राश्शित ठहराया जो विश्वास करने से कारे-कारी होता है कि जो पाप पहले किये गए और जिनकी परमेश्वर ने अपनी सहन शीलता से आनाकानी की उनके विशे में वो अपनी धर्मिक्ता प्रगट करें वरन इसी समें उसकी धर्मिक्ता प्रकट हो, कि जिससे वो आप ही धर्मी ठहरे और यिशु पर विश्वास करें, उसका भी धर्मी ठहराने वाला हो, तो घमंड करना कहां रहा। विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराता है, क्या परमेश्वर केवल यहूदियों ही का है, क्या अन्य जातियों का नहीं? हाँ, अन्य जातियों का भी है, क्योंकि एक ही परमेश्वर है, जो खत्ना वालों को विश्वास से, और खत्ना रहितों को भी विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराएगा, तो क्या हम विश्वास के द्वारा व्यवस्था को व्यर्थ ठहराते हैं? कदा भी नहीं, वरन व्यवस्था को स्थिर करते हैं. अध्याय चार सो हम क्या कहें कि हमारे शारेडिक पिता इबराहिम को क्या प्राप्त हुआ यदि इबराहीम कामों से धर्मी ठराया जाता तो उसे खमंट करने ही जगा होती परन्तु परमेश्वर के निकट नहीं पवित्र शास्त्र क्या कहता है ये कि इब्राहीम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और ये उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया। काम करने वाले की मजदूरी देना दान नहीं, परंतु हक समझा जाता है। परंतु जो काम नहीं करता वरनभक्तिहीम के धर्मी ठेहराने वाले पर विश्वास करता है, उसका विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना चाता है जिसे परमेश्वर बिना कर्मों के धर्मी ठहराता है उसे दाउद भी धन्य कहता है धन्य वे हैं जिनके अधर्म ख्षमा हुए और जिनके पाप धापे गए धन्य है वो मनुश्य जिसे परमेश्वर पापी ना ठहराए तो ये धन्य कहना क्या खतना वानु के ही लिए है या खतना रहितों के लिए भी हम ये कहते हैं कि इबराहिम के लिए उसका विश्वास धार्मिक्ता गिना गया तो वो क्यों कर गिना गया, खतने की दशा में या बिना खतने की दशा में, खतने की दशा में नहीं, परंतु बिना खतने की दशा में, और उसने खतने का चिन्न पाया, कि उस विश्वास की धार्मिक्ता पर छाप हो जाए, जो उसके बिना खतने की दशा में रखा था, जिससे वो उन सब का पिता ठहरे जो बिना खतने की दशा में विश्वास करते हैं और की वे भी धर्मी ठहरे और उन खतना किये हूँ का पिता हूँ चुना केवल खतना किये हुए हैं परंतु हमारे पिता इबराहीम के उस विश्वास की लीक पर भी चलते हैं जो उसने बिन खतने की रशा में किया था। क्योंकि ये प्रतिग्या कि वो जगत का वारिस होगा ना इब्राहिम को ना उसके वंच को व्यवस्था के द्वारत दी गई थे। परंथु विश्वास की धार्मिक्ता के द्वारा मिली। क्योंकि यदि व्यवस्था वाले वारिस हैं, तो व्यवस्था वेर्थ और प्रतिग्या निश्फल ठहरी। व्यवस्था तो क्रोध उपचाती है और जहाँ व्यवस्था नहीं वहां उसका टालना भी नहीं इसी कारण वो विश्वास के द्वारा मिलती है कि अनुग्रह की रीती पर हो कि प्रतिग्या सब वन्ष के लिए द्रिड हूँ, ना कि केवल उसके लिए जो विवस्था वाला है, वरन उनके लिए भी जो इब्राहिम के समान विश्वास वाले हैं, वही थो हम सब का पिता है, जैसा लिखा है कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है, उस परमेश्वर के सामने, जिस पर उसने विश्वास किया, और जो मरे हूँ को जिलाता है, और जो बाते हैं ही नहीं, उनका नाम ऐसा लेता है, कि मानू वे हैं, उसने निराशा में भी आशा रख कर विश्वास किया, इसलिए कि उस वचन की अनुसार कि तेरा वंश ऐसा होगा, वो बहुत सी जातियों का पिता हो। और वो जो एक सो वर्ष का था, अपने मरे हुए से शरीर और सारा के गर्भ की मरी हुई कीसी दशा जान कर भी विश्वास में निर्मल ना हुआ। ना उसने अविश्वासी होकर परमेश्वर की प्रतिग्या पर संदेह किया, पर विश्वास में द्रिड होकर उसने परमेश्वर की महिमा की और निश्चय जाना, कि जिस बात कि उसने प्रतिग्या की है, वो उसे पूरी करने को भी सामर्थी है। इस कारण ये उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया और ये वचन कि विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया ना केवल उसी के लिए लिखा गया वरन हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास धार्मिक्ता गिना चाएगा अर्थाद हमारे लिए जो उस पर विश्वास करते हैं जिसने हमारे प्रभु येशु को मरे हुओं में से जिलाया वो हमारे अपराध्धों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया अध्याए पाँच सो जब हम विश्वास से धर्मी ठहरे तो अपने प्रभु येशु मसी के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखें जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुग्रह तक जिसमें हम बने हैं हमारी पहुच भी हुई और परमेश्वर की महिमा की आशा पर घमंट करें। केवल यही नहीं, वरन हम क्लेशों में भी घमंट करें। यही जानकर कि क्लेश से धीरज और धीरज से खरा निकलना और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है। और आशा से लज्जा नहीं होती, क्योंकि पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है, उसके द्वारा परमेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है, क्योंकि जब हम निर्बल ही थे, तो मसी ठीक समय पर भक्ती हीनु के लिए मरा, किसी धर्मिजन के लिए कोई मरे, ये तो द परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीती से प्रकट करता है, कि जब हम पापी ही थे, तभी मसी हमारे लिए मरा, सो जब कि हम अब उसके लोहों के कारण धर्मी ठहरे, तो उसके द्वारा क्रोट से क्यों ना बचेंगे, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसक चीवन के कारण हम उद्धार क्यों ना पाएंगे, और केवल यही नहीं, परन्तु हम अपने प्रभू, यिशू मसी के द्वारा, जिसके द्वारा हमारा मेल हुआ है, परमेश्वर के विशे खमंड भी करते हैं, इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप चगत में आय और पाप के द्वारा मृत्यू आई, और इस रीती से मृत्यू सब मनुष्यों में फैल गई, इसलिए कि सब ने पाप किया, क्योंकि व्यवस्था के दिये जाने तक पाप चगत में तो था, परन्तु जहां व्यवस्था नहीं, वहां पाप किना नहीं जाता, तो भी आदम से लेकर मूसा तब, मृत्यू ने उन लोगों पर भी राज्य किया, जिन्हों ने उस आदम के अपरात की नाई, जो उस आने वाले का चिन्न है, पाप ना किया, पर जैसा अपरात की दशा है, वैसी अनुग्रह के वर्दान की नहीं, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपरात से बहुत लोग मरे, तो परमेश्वर का अनुग्रह है, और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थात, येशू मसी के अनुग्रह से हुआ, बधेरे लोगों पर अवश्य ही अधिकाई से हुआ, जैसा एक मनुष्य के पात करने का फल परन्तु बहुत धेरे अपराधों से ऐसा वर्दान उत्पन हुआ कि लोग धर्मी ठेरे, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराध के कारण मृत्यू ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रहे और धर्म रूपी वर्दान बहुतायत से पाते हैं, वे एक मनुष्य के अर्थात यिशू मसी के द्वारा अवश्य ही अनंत जीवन में राज्य करेंगे, इसलिए जैसा एक अपराध सब मनुष्यों के लिए दंड की आग्या का कारण हुआ, वैसा ही एक धर्म का काम भी, सब मनुष्यों के लिए जीवन के निम्मे धर्मी ठहराय जाने का कारण हुआ, क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आग्या ना मानने से बहुत लोग पापी ठहरें, वैसे ही एक मनुष्य के आग्या मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरेंगे, और व्यवस्था बीच में आ गई, कि अपराग बहुत हो, परंदू, जहां पाप बहुत हुआ, वहां अनुग्रह उससे भी कहीं अधिक हुआ, कि जैसा पाप ने मृत्यू फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभु यिशु मसी के द्वारा अनुग्रह भी अनन्त जीवन के लिए धर्मी ठेराते अध्याएच्छे सो हम क्या कहें, क्या हम पाप करते रहें, कि अनुग्रह बहुत हो, कदा भी नहीं, हम जब पाप के लिए मर कए, तो फिर आगे को उसमें क्यों कर जीवन बिताएं, क्या तुम नहीं जानते, कि हम जितनों ने मसीही यिशु का बबतिस्मा लिया, तो उसकी मृत्यु का बबतिस्मा लिया, सो उस मृत्यु का बबतिस्मा पाने से, हम उसके साथ गाड़े गए, ताकि जैसे मसीही पिता की महिमा के दुआरा, मरे हुओं में से जिलाया गया, वैसे ही, हम भी नए जीवन की सी चाल चलें, क्योंकि यदि, हम उसकी मृत्यु क मताइट के साथ चुट गये हैं तो निश्चे, उसके जी उठने की समानता में भी जुट जाएंगे, क्योंकि हम जानते हैं, कि हमारा पुराना मनुसियत्व उसके साथ क्रूस पर चड़ाया गया, ताकि पाप का शरीर व्यर्थ हो जाए, ताकि हम आगे को पाप के दासत्व म में ना रहे क्योंकि जो मर गया वो पाप से छूट कर धर्मी ठहरा। सो यदि हम मसीह के साथ मर गए तो हमारा विश्वास ये है कि उसके साथ जीएंगे भी। क्योंकि ये जानते हैं कि मसीह मरे हुऊ में से जी उठकर फिर मरने का नहीं। उस पर फिर मृत्यों की प्रभुता नहीं होने की क्योंकि वो जो मर गया तो पाप के लिए एक ही बार मर गया। परंतु जो जीवित है तो परमेश्वर के लिए जीवित है। ऐसे ही तुम भी अपने आप को पाप के लिए तो मरा, परन्तु परमेश्वर के लिए मसीही यिशु में जीविच चमचो। इसलिए पाप तुम्हारे मरनहार शरीर में राज्य ना करें कि तुम उसकी लालसाओं के अधीन रहो और ना अपने अंगों को अधर्म के हथियार होने के लिए पाप को सौपो पर अपने आपको मरे हुऊ में से जी उठा हुआ जानकर परमेश्वर को सौपो और अपने व्यवस्था के आधीन नहीं वरन अनुग्रह के आधीन हो तो क्या हुआ कि हम इसलिए पाप करें कि हम व्यवस्था के आधीन नहीं वरन अनुग्रह के आधीन है कदा भी नहीं क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी आग्या मानने के लिए तुम अपने आपको दासों की नई स पाप देते हो उसी के दास हो, और जिसकी मानते हो, चाहे पाप के जिसका अंत्म्रिक्त्यु है, चाहे आग्या मानने के जिसका अंतधर्मिकता है। परन्तु परमेश्वर का धन्यवात हो, कि तुम जो पाप के दास थे, मन से उस उपदेश के मानने वाले हो गए, जिसके साचे में ठाले गए थे, और पाप से छुड़ाये जाकर धर्म के दास हो गए. मैं तुम्हारी शारिरिक दुरबलता के कारण मनुश्यों की रूईती पर कहता हूँ, जैसे तुमने अपने अंगों को कुकर्म के लिए अशुधता और कुकर्म के दास करके सौपा था, वैसे ही अब अपने अंगों को पवित्रता के लिए धर्म के दास करके सौप तो, जब उनसे उस समय तुम क्या फल पाते थे क्योंकि उनका अंत तो मृत्यू है परंतु अब पाप से स्वतंत्र होकर और परमेश्वर के दाश बनकर तुमको फल मिला जिससे पवित्रता प्राप्त होती है और उसका परिणाम अनंत जीवन है क्योंकि पाप की मज़्दूरी तो मृत्यू है परंतु परमेश्वर का वर्दान हमारे प्रभू मसीही यिशू में अनंत जीवन है अध्याय साथ हे भाईयों क्या तुम नहीं जानते मैं व्यवस्था के जानने वालों से कहता हूँ कि जब तक मनुष्य जीवित रहता है तब तक उस पर व्यवस्था की प्रभुता रहती है क्योंकि व्यवाहिता इस्त्री व्यवस्था के अनुसार अपने पती के जीते जी उससे बंधी है परंतु यदि पती मर जाए तो वो पती की व्यवस्था से छूट गई तो व्यवस्था के लिए मरे हुए बन गए कि उस दूसरे के हो जाओ जो मरे हुओ में से ची उठा ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाए क्योंकि जब हम शारिनिक थे तो पाप की अभिलाश आए जो व्यवस्था के द्वारा थी म्रत्यों का फल उत्पन करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी परंतु जिसके बंधन में हम थे उसके लिए मरकर अब व्यवस्था से ऐसे चूट गए कि लेक की पुरानी रीती पर नहीं वरना अत्मा की नहीं रीती पर सेवा करते हैं तो हम क्या कहें क्या व्यवस्था पाप है कदा भी नहीं वरन बिना व्यवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता व्यवस्था यदि न कहती के लालच मत कर तो मैं लालच को न जानता परन्तु पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा मुझ में सब प्रकार का लालच उत्पन किया क्योंकि बिना व्यवस्था पाप मुर्दा है मैं तो व्यवस्था बिना पहले जीविन था परन्तु जब आग्या आई तो पाप जी गया और मैं मर गया और वही आग्या जो जीवन के लिए थी मेरे लिए मृत्यू का कारण ठहरी क्योंकि पाप ने अवसर पाकर आग्या के दुआरा मुझे बहकाया और उसी के दुआरा मुझे मार भी डाला इसलिए वेवस्था पवित्र है और आग्या भी ठीक और अच्छी है तो क्या वो जो अच्छी थी मेरे लिए मृत्यू ठहरी करा भी नहीं परन्तु पाप उस अच्छी वस्थू के द्वारा मेरे लिए मृत्यू का उत्पन करने वाला हुआ कि उसका पाप होना प्रगट हो और आख्या के द्वारा पाप बहुत ही पाप मैठ है क्योंकि हम जानते हैं कि वेवस्था तो आत्मिक है परन्तु मैं शारीरिक और पाप के हाथ विका हुआ हूँ और जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता क्योंकि जो मैं चाहता हूँ, वो नहीं किया करता, परंतु जिस से मुझे घ्रणा आती है, वही करता हूँ, और यदि जो मैं नहीं चाहता, वो करता हूँ, तो मैं मान लेता हूँ, कि वेवस्था भली है, तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं, वरंपाप है, जो मु मुझ में अर्थात मेरे شरीर में कोई अच्छी वस्तूबास नहीं करते। इच्छा तो मुझ में है, परंतू भले काम उससे बन नहीं पढ़। क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ, वो तो नहीं करता। परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही किया करता यदि मैं वही करता हूँ जिसकी इच्छा नहीं करता तो उसका करने वाला मैंनारा परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है सो मैं ये व्यवस्था पाता हूँ कि जब भलाई करने की इच्छा करता हूँ, तो बुराई मेरे पास आती है, मैं भीतरी मनुश्यत्व से तो परमेश्वर की व्यवस्था से बहुत प्रसन रहता हूँ, परन्त मुझे अपने अंगों में दूसरे प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है, जो मेरी इसे कौन छुड़ाई करा, मैं अपने प्रभु येश्व मसी के द्वार परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ, निरान में आप उद्धी से परमेश्वर की व्यवस्था का है, परन्त मुझे शरीट से पाप की व्यवस्था का सेवन करता हूँ, अध्याए आट व्यवस्था शरीर के कारण दुर्वल होकर ना कर सकी, उसको परमेश्वर ने किया, अर्थात अपने ही पुत्र को पाप में शरीर की समानता में और पाप के बलिदान होने के लिए भेज कर, शरीर में पाप पर दंद की आक्या दी, इसलिए कि व्यवस्था की विधी हम में जो शरीर की अनुसार नहीं, वरन आत्मा की अनुसार चलते हैं, पूरी की जाए, क्योंकि शारीरिक व्यक्ति शरीर की बातों पर मन लगाते हैं, परंतु आध्यात में आत्मा की बातों पर मन लगाते हैं, शरीर पर मन लगाना तो म परमेश्वर से बैर रखना है क्योंकि ना तो परमेश्वर की व्यवस्था के आधीन है और ना हो सकता है और जो शारीरिक दशा में है वे परमेश्वर को प्रसन्द नहीं कर सकते है परंतु जब की परमेश्वर का आत्मा तुम में बस्ता है, तो तुम शारीरिक दशा में नहीं, परंतु आत्मिक दशा में, यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं, तो वो उसका जन नहीं, और यदि मसीह तुम में है, तो देह पाप के कारण मरी हुई है, परंतु आत्मा धर्म के कारण जीवत है और यदि उसी का आत्मा जिसने यिशु को मरे हुओ में से चिलाया तुम में बसा हुआ है तो जिसने मसी को मरे हुओ में से चिलाया वो तुम्हारी मरनहार देहु को भी अपने आत्मा के द्वारा जो तुम में बसा हुआ है जिलाएगा सोहे भाईओं हम शरीर के कर्सदार नहीं कि शरीर के अनुसार दिन काटे क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे तुझी विद्र होगे इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाय चलते हैं वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं क्योंकि तुमको दासत के आत्मा नहीं मिली ये फिर भैबीत हो परन्तु ले पालकपन की आत्मा मिली है जिससे हम हे अब्बा ये पिता कहकर बुकारते हैं आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ कवाही देता है, कि हम परमेश्वर की संतान है और यदि संतान है, तो वारिस भी वरन परमेश्वर के वारिस और मसीह के संगी वारिस है, जबकि हम उसके साथ दुक उठाएं कि उसके साथ महिमा भी पाएं क्योंकि मैं समझता हूँ कि इस समय के दुक और क्लेश उस महिमा के सामने जो हम पर प्रकट होने वाली है कुछ भी नहीं है क्योंकि इस रिष्टी बड़ी आशा भरी दृष्टी से परमेश्वर के पुत्रों के प्रकट होने की बाट जो रही है। क्योंकि इस रिष्टी अपने इच्छा से नहीं, पर आधीन करने वाले की ओर से विर्थता के आधीन इस आशा से की गई। कि स्रिष्टी भी आप ही विनाश के दासत्व से छुटकारा पाकर परमेश्वर की संतानों की महिमा की स्वतंतरता प्राप्त करेगी। क्योंकि हम जानते हैं कि सारी स्रिष्टी अब तक मिलकर कहरती और पीडाओं में पड़ी तड़ती हैं, और केवल वही नहीं, पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है, आप ही अपने में कहरते हैं, और लेपाला खोने की अर्थात अपनी देह के छुटकारे की बाट ज हुआ है, परन्तु जिस स्वस्तु की आशा की जाती है, यदि वो देखने में आए, तो फिर आशा कहां रही, क्योंकि जिस स्वस्तु को कोई देख रहा है, तो उसकी आशा क्या करेगा, परन्तु जिस स्वस्तु को हम नहीं देखते हैं, यदि उसकी आशा रखते हैं, तो प्रार्थना किस रीती से करना चाहिए परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर कर जो बयान से बाहर है हमारे लिए विनिती करता है और मनों का जांचने वाला जानता है कि आत्मा की मन्सा क्या है क्योंकि वो पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं, उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन करती है, अर्थात उनहीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए हुए हैं, क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है, उन्हें पहले से ठहरा भी है, कि उसके पुत्र के स्वरूप में हूँ, ताकि वो बहुत भाईयों में पही लोठा ठहरे, फिर जिन्हें उसने पहले से ठहराया, उन्हें बुलाया भी, और जिन्हें बुलाया, उन्हें धर्मी भी ठहराया है, और जिन्हें धर्मी ठहराया, उन्हें महिमा भी दी हैं सो हम इन बातों के विशे में क्या कहें यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है जिसने अपने निजपुत्र को भी ना रख छोड़ा परंतु उसे हम सब के लिए दे दिया वो उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों कर ना देगा परमेश्वर के चुने हुओं पर दोश कौन लगाएगा परमेश्वर वो है चोन को धर्मी ठहराने वाला है फिर कौन है जो दंड की आग्या देगा मसी वो है जो मर गया वरन मुर्दों में से जी भी उठा और कौन हमको मसी के प्रेम से अलग करेगा क्या क्लेश या संकट या उपद्रफ या अकार या नंगाई या जोखिम या तलवा चैसा लिखा है कि तेरे लिए हम दिन घर खात किये जाते हैं हम बद्र होने वाली भेड़ों की नाई गिने गए है बरंतु इन सब बातों में हम उ से प्रेम किया है जैवंत से भी बढ़कर है क्योंकि मैं निश्चय जानता हूं कि ना मृत्यू ना जीवन ना स्वर्गदूत ना प्रधानताएं ना वर्तमान ना भविश्य ना सामर्थ ना उचाई ना गहराई और ना कोई और स्रिष्टी हमें परमेश्वर के प्रेम से जो हमारे प्रभू मसीह यिशु में है अलग कर सकेगी अध्याए नौ मैं मसीह में सच कहता हूं छूट नहीं बोलता और मेरा विवेक भी पवित्र आत्मा में कवाही देता है कि मुझे बड़ा शोक है और मेरा मन सदा दुखता रहता है क्योंकि मैं यहां तक चाहता था कि अपने भाईयों के लिए जो शरीर के भाव से मेरे कुटुम्बी हैं आप ही मसीह से शापित हो जाता वे इस्राइली हैं और ले पालक पन का हक और महिमाई और वाचाएं और व्यवस्था और उपासन और प्रतिक्याएं उन्हीं की हैं पुर्खे भी उन्हीं के हैं और मसी भी शरीर के भाव से उन्हीं में से हुआ जो सब के उपर परम परमेश्वर युगान युग धन है आमीन परंतु ये नहीं कि परमेश्वर का वचन टल गया इसलिए कि जो इसराइल के वन्शज हैं वे सब इसराइल ही नहीं और ना इब्राहीम के वन्श होने के कारण सब उनकी संतान ठेरे परंतु लिखा है कि इस हाग ही से तेरा वन्श कहलाएगा अर्थात शरीर की संतान परमेश्वर की संतान नहीं परंतु प्रतिग्या के संतान वन्श किने जाते हैं क्योंकि प्रतिग्या का वचन ये है कि मैं इस समय के अनुसार आऊंगा और सारा के पुत्र होगा पिता भी एक से अर्थात, हमारे पिता इसहाक से गर्भवती थी, और अभी तक ना तो बालक चन में थे, और ना उन्होंने कुछ भला या बुरा किया था, उसने कहा, कि जेठा छुटके का दास होगा, इसलिए कि परमेश्वर की मनसा, जो उसके चुन लेने के अनुसार है, क परन्तु बुलाने वाले पर बनी रहे, जैसा लिखा है, मैंने याकूब से प्रेम किया, परन्तु ऐसों को अप्रिय जाना, सो हम क्या कहें, क्या परमेश्वर के यहां अन्याय है, कदा भी नहीं, क्योंकि वो मुसा से कहता है, मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं, उस पर दया करूंगा, और जिस किसी पर खृपा करना चाहूं, उसी पर खृपा करूंगा, सो ये ना तो चहने वाले की ना दोड़ने वाले की परंतु दया करने वाले परमेश्वर की बात है क्योंकि पवित्र शास्त्र में फिरौन से कहा गया मैंने तुझे इसी लिए खड़ा किया है कि तुझ में अपनी सामर्थ दिखाऊं और मेरे नाम का प्रचार सारी प्रित्वी पर हो सो वो जिस पर चाहता है उस पर दया करता है और जिसे चाहता है उसे कठोर कर देता है सो तु मुझसे कहेगा वो फिर क्यों दोश लगाता है कौन उसकी इच्छा का सामना करता है हे मनश्य भला तू कौन है जो परमेश्वर का सामना करता है क्या गड़ी हुई वस्तू गषने वाले से कह सकती है कि तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया है क्या कुमहार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही लोंदे में से एक बरतन आदर के लिए और दूसरे को अनादर के लिए बनाए तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है कि परमेश्वर ने अपना क्रोध दिखाने और अपनी सामर्थ प्रकट करने की इच्छा से क्रोध के बरतनों की जो विनाश के लिए तयार किये गए थे बड़े धीरच से सही और दया के बरतनों पर जिन्हें उसने महिमा के लिए पहले से तयार किया अपने महिमा के धन को प्रकट करने की इच्छा की अर्थात हम पर जिन्हें उसने ना केवल यहूदियों में से वरन अन्य जातियों में से भी बुलाया जैसा वो होशे की पुस्तक में भी कहता है कि जो मेरी प्रजा न थी उन्हें मैं अपनी प्रजा कहूंगा और जो प्रिया न थी उसे प्रिया कहूंगा और ऐसा होगा कि जिस जगह में वे उनसे ये कहा गया था कि तुम मेरी प्रजा नहीं हो उसी जगह वे जीवते परमेश्वर की संतान कहलाएंगे और यशया इस्राइल के विशे में पुकार कर कहता है कि जाहे इस्राइल की संतानों की किंती समुद्र के बालू के बराबर हो तो भी उन में से थोड़े ही बचेंगे क्योंकि प्रभू अपना वचन पृत्वी पर पूरा करके धार्मिक्ता से शीक्र उसे सिथ करेगा जैसा यशया ने पहले भी कहा था कि यदी सेनाओं का प्रभू हमारे लिए कुछ वंश न छोड़ता तो हम सदोम की नाई हो जाते और अमोरा के सरीखे ठहरते सो हम क्या कहें ये कि अन जातियों ने जो धार्मिक्ता की खोज नहीं करते थे धार्मिक्ता प्राप्त की अर्थात उस धार्मिक्ता को जो विश्वास से है परंतु इस्राइली जो धर्म की व्यवस्था की खोज करते हो उस व्यवस्था तक नहीं पहुँचे किसलिए इसलिए कि वे विश्वास से नहीं परंतु मानो कर्मों से उसकी खोच करते थे उन्होंने उस ठोकर के पत्थर पर ठोकर खाई जैसा लिखा है देखो मैं सियोन में एक ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चट्टान रखता हूं और जो उस पर विश्वास करेगा वो लज्जित ना होगा अध्यायत दस हे भाईयों मेरे मन की अभिलाशा और उनके लिए परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है कि वे उद्धार पाएं क्योंकि मैं उनकी गवाही देता हूं क्योंको परमेश्वर के लिए धुन रहती है परंत बुद्धिमानी के साथ नहीं क्योंकि वे परमेश्वर की धार्मिक्ता से अंजान होकर और अपनी धार्मिक्ता स्थापन करने का यत्न करके परमेश्वर की धार्मिक्ता के आधी ना हुए क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धार्मिक्ता के निम्मित मसीही व्यवस्था का अंत है क्योंकि मूसा ने ये लिखा है जो मनुष्य उस धार्मिक्ता पर जो व्यवस्था से है चलता है वो इसी कारण धीवित रहेगा परंट जो धार्मिक्ता विश्वास से है वो यों कहती है तू अपने मन में ये न कहना कि स्वर्ग पर कौन चढ़ेगा अर्थात मसीह को उतार लाने के लिए या कहिराव में कौन उतरेगा अर्थात मसीह को मरे हुओं में से जिलाकर उपर लाने के लिए परन तु क्या कहती है ये के वचन तेरे निकट है तेरे मुह में और तेरे मन में है ये वही विश्वास का वचन है जो हम प्रचार करते है कि यदि तु अपने मूँ से येशु को प्रभु जान करंगी कार करे और अपने मन से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुँ में से जिलाया तो तू निश्चय उधार पाएगा क्योंकि धार्मिक्ता के लिए मन से विश्वास किया चाता है और उधार के लिए मुँ से अंगीकार किया चाता है क्योंकि पवित्र शास्त्र ये कहता है कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो लज्जित ना होगा यहुदियों और यूनानियों में कुछ भेद नहीं इसलिए कि वो सब का प्रभु है और अपने सब नाम लेने वानों के लिए उदार है क्योंके जो कोई प्रभु का नाम लेगा वो उदार पाएगा फिर जिस पर उन्हें विश्वास नहीं किया वे उसका नाम क्यों कर ले और जिसकी नहीं सुनी उस पर क्यों कर विश्वास करे और प्रचारक बिना क्यों कर सुने और यदी भेजे न जाएं तो क्यों कर प्रचार करें जैसा लिखा है कि उनके बाव क्या ही सुहावने हैं जो अच्छी बातों का सुसमाचार सुनाते हैं परन्तु सब ने उस सुसमाचार पर कान ना लगाया यशायाख कहता है हे प्रभु किसने हमारे समाचार की प्रदीती की है सो विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है परन्तु मैं कहता हूँ क्या उन्होंने नहीं सुना सुना तो सही क्योंकि लिखा है कि उनके स्वर सारी प्रित्वी पर और उनके बचन जगत की छोर तक पहुँच गए है फिर मैं कहता हूँ क्या इस्राहिली नहीं जानते थे पहले तो मुसा कहता है कि मैं उनके ध्वारा जो जाती नहीं तुम्हारे मन में जलन उप जाऊंगा मैं एक मूढ़ जाती के द्वारा तुम्हें रिस दिलाऊंगा फेरी या शायाहर बड़े ही आप के साथ कहता है जो मुझे नहीं धूंडते थे उन्होंने मुझे पा लिया और जो मुझे भूचते भी न थे उन पर मैं प्रकट हो गया परंत उस्राइल के विशे में वो ये कहता है मैं सारे दिन अपने हाथ एक आग्या ना मानने वाली और विवाद करने वाली प्रजा की और पसारे रहा अध्याए ग्यारा इसलिए मैं कहता हूँ क्या परमेश्वर ने अपनी प्रजा को त्याद दिया कदार पी नहीं मैं भी तो इस्राइली हूँ मैं इब्राहिम के वंश और बिन्यामीन के गोत्र में से हूँ परमेश्वर ने अपनी उस प्रजा को नहीं त्यागा जिसे उसने पहले ही से जाना क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र शास्त्र एलियाहा की कथा में क्या कहता है वो इस्राइल के विरोध में परमेश्वर से विनिती करता है हे प्रभू उन्होंने तेरे भविश्य द्वक्ताओं को खात किया और तेरी वेदियों को ठा दिया है मैं ही अकेला बच रहा हूँ और वे नेरे प्राण के भी खोजी है परन्तु परमेश्वर से उसे क्या उत्तर मिला मैंने अपने लिए साथ हजार पुर्शों को रख छोड़ा है जिन्होंने बाल के आगे घुटने नहीं टेके है सो इसी रीती से इस समय भी अनुग्रह से चुने हुए कितने लोग बाकी है यदि ये अनुग्रह से हुआ है तो फिर करमों से नहीं नहीं तो अनुग्रह फिर अनुग्रह नहीं रहा सो परिनाम क्या हुआ ये कि इस्राइली जिसकी खोज में है वो उनको नहीं मिला परन्तु चुने हुँँ को मिला और शेश लोग कठोर किये गए है जैसा लिखा है कि परमेश्वर ने उन्हें आज के दिन तक भारी नीद में डाल रखा है और ऐसी आँखें दी जो न देखें और ऐसे कान जो न सुनें और दाउत कहता है उनका खोजन उनके लिए जाल और फंदा और ठोकर और दंड का कारण हो जाए उनकी आँखों पर अंधेरा च्छा जाए ताके न देखी और तू सदा उनकी पीठ को जुकाए रख सो मैं कहता क्या उन्होंने इसलिए ठोकर खाई की गिर पड़े कदा भी नहीं परन्तों उनके गिरने के कारण अन्य जातियों को धार मिला कि उन्हें जलन हो सो यदि उनका गिरना जगत के लिए धन और उनकी घटी अन्य जातियों के लिए संपत्ती का कारण हुआ तो उनकी भरपूरी से कितना ना होगा मैं तुम अन्य जाथियों से ये बाते कहता हूँ जबकि मैं अन्य जाथियों के लिए प्रेरित हूँ तो मैं अपनी सेवा की बढ़ाई करता हूँ कि किसी रिती से मैं अपने कुटुम्बियों से जलन करवा कर उन में से कई एक का उधार कराँ, क्योंकि जब कि उनका त्याग दिया जाना जगत के मिलाप का कारण हुआ, तो क्या उनका ग्रहन किया जाना मरे हुँ में से जी उठने के बराबर ना होगा? जब भेट का पहला पेड़ा पवित्र ठेरा, तो पूरा गुधा हुआ आटा भी पवित्र है, और जब जड़ पवित्र ठेरी, तो डालियां भी ऐसी ही है, और यदि कई एक डालियां तोड़ दी गई, और तु जंगली जलपाई होकर उन में साटा गया, और जलपाई की अगनाई का भागी हुआ है, तो डालियों पर खमंड ना करना, यदि तू खमंड करे, तो जान रख कि तू जड़ को नहीं, परन्तू जड़ तुझे संभालती है, फिर तू कहेगा डालियां इसलिए तोड़ी गई कि मैं साटा जम, भला वेतो अविश्वास के कारण छोड़ी, तो तुझे भी ना छोड़ेगा, इसलिए परमेश्वर की क्रिपा और कड़ाई को देख, जो गिर गए उन पर कड़ाई, परन्तू तुझ पर क्रिपा, यदि तू उसमें बना रहे, नहीं तो तू भी काट डाला जाएगा, और वे भी यदि अविश्वास में ना रहे, तू साटे जाएगे, क्योंकि परमेश्वर उन्हें फिर साट सकता है, क्योंकि यदि तू उस चलपाई से, जो स्वभाव से जंगली है, काटा गया, और स्वभाव के विरुद्ध अच्छी जलपाई में साटा गया, तो वे, जो स्वभाविक डालियां हैं, अप भाईयों, कहीं ऐसा ना हो, कि तुम अपने आपको बुद्धी मान समझ लो, इसलिए मैं नहीं चाहता, कि तुम इस भेट से अनजान रहो, कि जब तक अनजातियां पूरी रीती से प्रवेश ना कर लेगा, तब तक इस्राइल का एक भाग ऐसा ही कठोर रहेगा, और इस र भक्ति को याकूब से दूर करेगा, और उनके साथ मेरी यही वाचा होगी, जबके मैं उनके पापों को दूर कर दूँगा। तुमने पहले परमेश्वर की आग्या ना मानी, परन्तु अभी उनके आग्या ना मानने से तुम पर दया हुई, वैसे ही उन्होंने भी अब आग्या ना मानी, कि तुम पर जो दया होती है, इस से उन पर भी दया हो, क्योंकि परमेश्वर ने सब को आग्या ना मानने के का प्रमेश्वर का धन और बुद्धी और ग्यान क्या ही कंभीर है उसके विचार कैसे अधा और उसके मार्ग कैसे अगम है प्रभू की बुद्धी को किसने जाना या उसका मंत्री कौन हुआ या किसने पहले उसे कुछ दिया है जिसका बतला उसे दिया जाए क्योंकि उसकी ओर से और उसी के त्वारा और उसी के लिए सब कुछ है उसकी महिमा युगान युग होती रहे आमी अध्याए बारा इसलिए हे भायों मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरन दिला कर विनिती करता हूं कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भाफ्ता हुआ बलिदान करके चड़ाओ यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है और इस संसार के सद्रिष्य ना बनो परन्तु तुम्हारी बुद्धी के नए हो जाने से तुम्हारा चालचलन भी बदलता चाए जिससे तुम परमेश्वर को भली और भावती और सिद इच्छा अनुभाओं से मालूं करते रहो क्योंकि मैं उस अनुग्रह के कारण जो मुझको मिला है तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसा समझना चाहिए उससे बढ़कर कोई भी अपने आपको ना समझे पर जैसा परमेश्वर ने हर एक को परिमांग के अनुसार बाट दिया है वैसा ही सुबुध्धी के साथ अपने को समझे क्योंकि जैसे हमारी एक देह में बहुत से अंग हैं और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं वैसा ही हम जो बहुत हैं मसीही में एक देह होकर आपस में दूसरे के अंग हैं, और जबकि उस अनुग्रह के अनुसार जो हमें तिया गया है, हमें भिन भिन वर्दान मिले हैं, तो जिसको भविश्य द्वानी का दान मिला हो, वो विश्वास के परिमान के अनुसार भविश्य द्वानी करें, यदि सेवा करने का दान मिला हो, तो जो अगुआई करें वो चाह से करें, जो दया करें वो हर्ष से करें, प्रेम निश कपठो, बुराई से घ्रणा करो, फलाई में लगे रहो, भाई चारे के प्रेम से एक दूसरे पर दया रखो, परस परादर करने में एक दूसरे से पढ़ चलो, प्रयत्म करने में आलसी ना हो, आत में कुन माद में भरे रहो, प्रभु की सेवा करते रहो, आशा में आनंदित रहो, क्लेश में स्थिर रहो, प्रार्थना में नित्य ल अपने सताने वालों को आशीष दो, आशीष दो स्राप ना दो, आनंद करने वालों के साथ आनंद करो, और रोने वालों के साथ रो, आपस में एक सा मन रखो अभिमानी ना हो, परंतु दीनों के साथ संगती रखो अपनी दृष्टी में बुद्धी मान ना हो, बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं, उनकी चिंता किया करो जहां तक हो सके, तुम अपने भर्षक सब मरश्यों के साथ मिल मिलाप रखो हे प्रियों, अपना पल्टा ना लेना, परंतु प्रोध को अवसर दो क्योंकि लिखा है, पल्टा लेना मेरा काम है प्रभु कहता है, मैं ही बदला दूंगा परंतु यदी तेरा बैरी भूखा हो, तो उसे खाना खिला यदी प्यासा हो, तो उसे पानी पिला क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सिर पर आग के अंगारों का ठेर लगाएगा बुराई से ना हरो, परंतु भलाई से बुराई को चीत लो अध्याय तेरा हर एक व्यक्ति प्रधान अधिकारियों के आधिन रहे क्योंकि कोई अधिकार ऐसा नहीं, जो परमेश्वर की ओर से ना हो और जो अधिकार है, वे परमेश्वर के ठेराय हुए है इस से जो कोई अधिकार का विरोध करता है वो परमेश्वर की विधी का सामना करता है और सामना करने वाले दंड पाएंगे क्योंकि हाकिम अच्छे काम के नहीं परन तु बुरे काम के लिए डर का कारण है सो यदि तु हाकिम से निडर रहना चाहता है तो अच्छा काम कर और उसकी ओर से तेरी सराहना होगी क्योंकि वो तेरी भलाई के लिए परमेश्वर का सेवक है परन्तु यदि तु बुराई करे तो डर्म क्योंकि वो तलवार वेर्थ लिये हुए नहीं और परमेश्वर का सेवक है कि उसके क्रोध के अनुसार बुरे काम करने वाले को दंट दे इसलिए आधीन रहना ना केवल उस क्रोध से परंतु डर से अवश्य है वरन विवेक भी यही गवाही देता है इसलिए कर भी दो क्योंकि वे परमेश्वर के सेवक हैं और सदा इसी काम में लगे रहते हैं इसलिए हर एक का हक चुकाया करो जिसे कर चाहिए उसे कर दो जिसे महसूल चाहिए उसे महसूल दो जिससे डरना चाहिए उससे डरो जिसका आधर करना चाहिए उसका आधर करो आपस के प्रेम को छोड़ और किसी बात में किसी के कर्स्तार न हो क्योंकि जो दूसरे से प्रेम रखता है उसी ने व्यवस्था पुरी की है क्योंकि ये कि व्यभिचार न करना, भत्या न करना, जोरी न करना, दालच न करना और इनको छोड़ और कोई भी आज्या हो तो सबका सारांच इस बात में पाया जाता है कि अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख प्रेम पडोसी की कुछ बुराई नहीं करता इसलिए प्रेम रखना व्यवस्था को पूरा करना है और समय को पहचान कर ऐसा ही करो इसलिए कि अब तुम्हारे लिए नीम से जाग उठने की घड़िया पहुची है क्योंकि जिस समय हमने विश्वास किया था उस समय के विचार से अब हमारा उध्धार निकट है राद बहुत बीत कई है और दिन निकलने पर है इसलिए हम अंधकार के कामों को तेश कर जोती के हधियार बांत लें जैसा दिन को सुहता है वैसा ही हम सीधी चाल चलें ना कि लीला, क्रीडा और प्यक्कडपन ना व्यभिचार और लुचपन में और ना जगड़े और डह में परन प्रभु यिशु मसी को पहन लो और शरीड के अभिलाशों को पूरा करने का उपाए ना करो अध्याय चोहत है जो विश्वास में निर्बल है उसे अपनी संगती में ले लो परन्तु उसकी शंकाओं पर विवात करने के लिए नहीं क्योंकि एक को विश्वास है कि सब कुछ खाना उचत है परन्तु जो विश्वास में निर्बल है वो सागपाथ ही खाता है और खाने वाला ना खाने वाले को तुछ ना जाने और ना खाने वाला खाने वाले पर दोश ना लगाए क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहन किया है तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोश लगाता है उसका स्थिर रहना या किर जाना उसके स्वामी ही से संबंध रखता है वरन वो स्थिर ही कर दिया चाएगा क्योंकि प्रभू उसे स्थिर रख सकता है कोई तो एक दिन को दूसरे से बढ़कर जानता है और कोई सब दिन एक सा जानता है हर एक अपने ही मन में निश्य कर ले जो किसी दिन को मानता है वो प्रभू के लिए मानता है जो खाता है वो प्रभू के लिए खाता है क्योंकि वो परमेश्वर का धन्यवात करता है और जो नहीं खाता वो प्रभू के लिए नहीं खाता और परमेश्वर का धन्यवात करता है क्योंकि हम में से ना तो कोई अपने लिए जीता है और कोई अपने लिए मरता है क्योंकि यदि हम जीवित हैं तो प्रभू के लिए जीवित हैं और यदि मरते हैं तो प्रभू के लिए मरते हैं सो हम चिया करें या मरें हम प्रभू ही के हैं क्योंकि मसी इसलिए मरा और जीवी उठा कि वो मरे हुओं और जीवतों दोनों का प्रभू तू अपने भाई पर दोश क्यों लगाता है या तू फिर क्यों अपने भाई को तुछ जानता है हम सब के सब परमेश्वर के न्याय सिंखासन के सामने खड़े होगे क्योंकि लिखा है प्रभु कहता है मेरे जीवन की सौगंध हर एक खुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीव परमेश्वर को अंगिकार करेगी सो हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लिखा देगा अतैब आगे को हम एक दूसरे पर दोश ना लगाए पर तुम यही ठानों कि कोई अपने भाई के सामने ठेस या ठोकर खाने का कारण ना रखे मैं जानता हूँ और प्रभु इशु से मुझे निश्चे हुआ है कि कोई वस्तु अपने आप से अशुद्ध नहीं परन्तु जो उसको अशुद्ध समझता है उसके लिए अशुद्ध है यदि तेरा भाई तिरे भोजन के कारण उदास होता है तो फिर तू प्रेम की रीती से नहीं चलता जिसके लिए मसीही मरा उसको तू अपने भोजन के द्वारा नाश ना कर अब तुम्हारी भलाई की निंदा ना होने पाए क्योंकि परमेश्वर का राज्ये खाना पीना नहीं परन्तु धर्म और मिलाब और वो आनंद है जो पवित्रा आत्मा से होता है जो कोई इस वरीती से मसीही की सेवा करता है वो परमेश्वर को भाता है और मनुष्यों में ग्रहन योग ये ठहरता है इसलिए हम उन बातों का प्रयत्म करें चिन से मिल मिलाब और एक तूसरे का सुधार हो भोजन के लिए परमेश्वर का काम ना विगाड़ सब कुछ शुध तो है परंतु उस मनुष्य के लिए पुरा है जिसको उसके भोजन करने से ठोकर लगती है भला तो ये है कि तू ना मांस खाए और ना दाख रस्पिये ना और कुछ ऐसा करे जिससे तेरा भाई ठोकर ख मचता है अपने आपको दोशी ठहराता परंतु जो संदे करके खाता है वो दंड के योग के ठहर चुका क्योंकि वो निश्चय धाड़ना से नहीं खाता और जो कुछ विश्वास से नहीं वो पाप है अध्याए 15 निदान हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्ब बलताओं को सहीं ना कि अपने आपको प्रसंद करें हम में से हर एक अपने पड़ोसी को उसकी भलाई के लिए सुधारने के निम्मित प्रसंद करें क्योंकि मसीह ने अपने आपको प्रसंद नहीं किया पर जैसा लिखा है कि तेरे निंदकों की निंदा मुझ पर आ पड़ जितनी बात पहले से लिखी गई, वे हमारी ही शिक्षा के लिए लिखी गई है, कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र की शांती के द्वारा आशा रखें, और धीरज और शांती का दाता, परमेश्वर तुम्हें ये वर्दान दे, कि मसीही यिशू के अनुसार आपस में एक मन रहो, जिससे तुम एक मन और एक मुं होकर, हमारे प्रभु यिशू मसी के पिता परमेश्वर की बढ़ाई करो, इसलिए जैसा मसी ने भी परमेश्वर की महिमा के लिए तुम्हें ग्रहन किया है, वैसे ही तुम भी एक तूसरे को ग्रहन करो, मैं कहता हूँ, कि जो प्रति ग्याएं बाब दादाओं को दी गई थी, उन्हें द्रिड़ करने के लिए मसीही परमेश्वर की सच्चाई का प्रमान देने के लिए खतना किये हुए लोगों का सेवक बना, और अन्य जाती भी दया के कारण परमेश्वर की बढ़ाई करे, जैसा लिखा है, इसलिए मैं जाती जाती में तेरा धन्यबाद करूँगा, और तेरे नाम के भजन गाऊंगा, फिर कहा है, हे जाती जाती के सब लोगों उनकी प्रजा के साथ आनंद करो, और फिर, हे जाती जाती के सब लोगों प्रभु की स्थुति करो, और हे राज्य राज्य के सब लोगों उसे सरा हो, फिर यशायाह कहता है, कि यशाय की एक जड़ प्रकट होगी, और अन्य जातियों का हाकिम होने के लिए एक उठेगा, उस पर अन्य जातियां आशा रखेंगी, का दाता है, तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांती से परिपून करे, कि पवित्र आत्मा की सामर्थ से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए, हे मेरे भाईयों, मैं आप भी तुम्हारे विशे में लिश्चे जानता हूँ, कि तुम भी आप ही भलाई से भरे और इश्वरिय ग्यान से भरपूर हो, और एक तूसरे को चिता सकते हो, तो भी मैंने कहीं कहीं याद दिलाने के लिए तुम्हें जो बहुत हियाब करके लिखा है, यह उस अनुग्रह के कारण हुआ, जो परमेश्वर ने मुझे दिया है, कि मैं अन्य जातियों के लि का मानों चड़ाया जाना, पवित्र आत्मा से पवित्र बनकर ग्रहन किया चाए, सो उन बातों के विशे जो परमेश्वर से संबंध रखती है, मैं मसी यिशू में बढ़ाई कर सकता हूँ, क्योंकि उन बातों को छोड़, मुझे और किसी बात के विशे में कहने का हियाव जो मसी ने अन्य जातियों की अधीनता के लिए वचन, कर्म, चिन्नों और अध्भुत कामों की सामर्थ से और पवित्र आत्मा की सामर्थ से मेरे ही द्वारा किये, यहां तक कि मैंने यरुशलेम से लेकर चारों और इल्लूरिकुम तक मसी के सू समाचार का पूरा-पूरा प्रचार किया, पर मेरे मन की उमंग यह है, कि जहां जहां मसी का नाम नहीं लिया गया, वहीं सू समाचार सुनाओं, ऐसा ना हो, कि दूसरे की नेव पर घर पनाओं, परन तु जैसा लिखा है, वैसा ही हो, कि जिन्हें उनका सू समाचार नहीं पहुँचा, वे ही देखें इसलिए मैं तुम्हारे पास आने से बार-बार रुका रहा, परन्तु अब मुझे इन देशों में और जगे नहीं रही, और बहुत वर्षों से मुझे तुम्हारे पास आने की लालसा है, इसलिए जब इस पानिया को जाऊंगा, तो तुम्हारे पास होता हुआ जाऊंगा, अभी तो पवित्र लोगों की सेवा करने के लिए यरुशलेम को जाता हूँ, क्योंकि मकी दुनिया और अख्या के लोगों को ये अच्छा लगा, कि यरुशलेम के पवित्र लोगों के कंगालों के लिए कुछ चंदा करें, अच्छा तो लगा, परंतु वे उनके कर्स्तार भी हैं, क्योंकि यदि अन्य चाती उनकी आत्मिक बातों में भागी हुए, तो उन्हें भी उचित है कि शारिरिक बातों में उनकी सेवा करें, सो मैं ये काम पूरा करके और उनको ये चंदा सौप कर तुम्हारे पास होता हुआ इस पानिया को जाओंगा, और मैं जानता कि जब मैं तुम्हारे पास आऊंगा, तो मसी की पूरी आशीश के साथ आऊंगा, और हे भाईों, मैं येशु मसी का जो हमारा प्रभू है, और पवित्र आत्मा के प्रें का स्मरण दिला कर, तुम से विनिती करता हूँ, कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने मे मेरे साथ मिलकर लॉलीन रहूँ, कि मैं यहुदिया के अविश्वासियों से बचा रहूँ, और मेरी वो सेबा, जो यरुशलेम के लिए है, पवित्र लोगों को भाई, और मैं परमेश्वर के इच्छा से, तुम्हारे पास आनंद के साथ आकर, तुम्हारे साथ विश्रा शान्ति का परमेश्वर तुम सब के साथ रहे, आमी मैं तुमसे फीबे के लिए, जो हमारी बहन और किंखिया की कलीशिया की सेविका है, विनिति करता हूँ, कि तुम जैसा की पवित्र लोगों को चाहिए, उसे प्रभू में ग्रहन करो, और जिस किसी बात में, उसको तुमसे प्रयोजन हो, उसकी साहिता करो, क्योंकि वो भी बहतों की, वरन मेरी भी उकारणी हुई है, प्रिसका और अकविला को, जो यिशू में मेरे सहकर्मी है, नमस्कार, उन्होंने मेरे प्राण के लिए अपना ही सिर्दे रखा था, और केवल मैं ही नहीं, वरन अन जातियों की सारी कलीशियाएं भी उनका धन् करती हैं, और उस कलीशिया को भी नमस्कार, जो उनके घर में है, मेरे प्रिये इपैनित उसको, जो मसीह के लिए आसिया का पहला फल है, नमस्कार, मरियम को, जिसने तुम्हारे लिए बहुत परिश्रम किया, नमस्कार, अंध्रु निकुस और युनि यास को, जो मेरे कुटुम्भी हैं मेरे साथ कैद हुए थे, और प्रेरितों में नामी है, और मुझ से पहले मसी में हुए थे, नमस्कार, अंपली यातुस को, जो प्रभु में मेरा प्रिये है, नमस्कार, उर्बानुस को, जो मसी में हमारा स प्रिया पिर्सिस को जिसने प्रभू में बहुत परिश्रम करती हैं नमस्कार। प्रभू में चुना हुआ है और उसकी माता जो मेरी भी है तोनों को नमस्कार। कुम्बन से नमस्कार करो। तुमको मसीग की सारी कलीस्याओं की ओर से नमस्कार। अभे भाईयों मैं तुमसे विनिती करता हूँ कि जो लोग उस शिक्षा के विप्रीत जो तुमने पाई है फूट पढ़ने और ठोकर खाने के कारण होते हैं उन्हें ताड़ लिया करो और उनसे दूर रहो। क्योंकि ऐसे लोग हमारे प्रभु मसीग की नहीं परन्तु अपने पेट की सेवा करते हैं और चिकनी चुपड़ी बातों से सीधे साधे मन के लोगों को बहका देते हैं। तुम्हारे आज्या मानने की चर्चा सब लोगों में फैल गई है। इसलिए मैं तुम्हारे विशय में आनंद करता हूँ। फिर भी मैं ये चाहता हूँ कि तुम भलाई के लिए बुद्धिमान परन्तु बुराई के लिए भोले बने रहो। शान्ति का परमेश्वर शैतान को तुम्हारे पाउं से शीग्र कुचलवा देगा। हमारे प्रभु यिशु मसी का अनुक्रह तुम पर होता रहे। तिमुधियुस मेरे सहकर्मी का और लुकियुस और यासोन और सोसी पत्रुस मेरे कुटुम्बियों का तुमको नमस्कार। मुझ पत्री के लिखने वाले तिर्दियुस का प्रभु में तुमको नमस्कार। गयुस का जो मेरी और कलीसिया का पहुनाई करने वाला है। उसका तुम्हें नमस्कार। एरास्तुस जो नगर का भंडारी है। और भाई कवार्तुस का तुमको नमस्कार। अब जो तुमको वो मेरे सू समाचार अर्थात यिशू मसीह के विशे के प्रचार के अनुसार स्थिर कर सकता है उस भेत के प्रकाश के अनुसार जो सनातान से छिपा रहा। परंतु अब प्रकट होकर सनातन परमेश्वर की आग्या से भविश्य दक्ताउं की पुस्तकों के द्वारा सब जातियों को बताया गया है कि वे विश्वास से आग्या मनने वाले हो जाएं। उसी अद्ध्वायत बुद्धिमान परमेश्वर की यिशू मसी के द्वारा रूप महिमा होती रहे, आमीन झाल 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 झाल